Hello friends, Competition Community के CG S I prelims programme में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं Hemant Pradhan। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं CG S I को टारगेट करते हुए बायो के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों को, जिसमें कि हम बायो के तीसरे महत्वपूर्ण सेशन को कवर करेंगे। कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे जो आपके एग्जाम के लिए डेफिनेटली काफ़ी यूजफुल होंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन स्क्रीन पे देखिए, दैट इज डब्ल्यूबीसी का बनना तथा आरबीसी का विनाश होता है। The formation of WBC and destruction of RBC take place in, options are यहाँ पे दिए हुए lymph gland, in the spleen, in the pancreas, in the liver. ठीक है, चार ऑप्शंस हैं। वैसे आपको बता दें फ्रेंड्स कि ये क्वेश्चन एग्जैक्टली एग्जाम में पूछा गया है, इसलिए शब्दशः यहाँ पे आपके लिए मैं ये क्वेश्चन लेकर आया। एक्चुअल में यहाँ पे आप इस क्वेश्चन को डील करते हैं तो जैसे डब्ल्यूबीसी आरबीसी दोनों बनता कहाँ पे आपके बनता है, दैट इज बोन मैरो, अस्थि मज्जा में बनता है। बोन के अंदर जो है बोन मैरो पाया जाता है, हड्डी के अंदर, तो वहां मिलता है। अब जब डेथ की बात आती है तो यहाँ पे स्प्लीन में इसकी डेथ होती है, किसकी, आरबीसी की। और डब्ल्यूबीसी की डेथ एक्चुअल में कहाँ होती है, लिम्फ सिस्टम में होती है, है ना, यानी कि लिम्फ प्रणाली में, लसिका प्रणाली में होती है। तो यहाँ पे आप ये भी कह सकते हैं कि कुछ मात्रा में वो प्लीहा में भी उसकी डेथ होती है, क्योंकि वो फिल्ट्रेशन का काम वहाँ करता है। तो आप इसका आंसर क्या लेंगे, B is the right answer. Clear हो गया। तो आरबीसी का और डब्ल्यूबीसी का बनना आपके बोन मैरो में, बट जो डेथ होगी वो प्लीहा यानी स्प्लीन में होती है, इसलिए स्प्लीन को डब्ल्यू आरबीसी के लिए क्या कहा जाता है, ग्रेवयार्ड या कब्रगाह कहा जाता है। ठीक है, और आपको दोनों को पता होगा कि डब्ल्यू आरबीसी का जो है अगर लाइफ स्पान देखा जाए तो 120 डेज होता है और डब्ल्यूबीसी का लाइफ स्पान होता है 10 से लेके 13 दिन या 12 दिन आप कह सकते हैं। ठीक है, तो इतने समय में ये बनते रहते हैं, टूटते रहते हैं, इस प्रकार प्रोसेस चल रहा होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू चलते हैं। शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज और ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर कहाँ भंडारित होता है? आई थिंक ये क्वेश्चंस मैंने पिछले क्लास में डिस्कस किया हुआ था, है ना। ग्लूकोज ग्लाइकोजन के रूप में क्या होती है, संचित हो जाती है, है ना। तो यहाँ पे होता है वो कहाँ होता है, आपके दैट इज लीवर में होता है, यकृत में होता है। बाकी आपका ये तो डाइजेशन में हेल्प करता है, अग्नाशय डाइजेशन में मदद करता है, और आपके देखते हैं बाइल जूस जो है वो भी पार्टिसिपेट करता है आपके डाइजेशन में, है ना। यहाँ पे ये बात ध्यान रखना। तो आंसर क्या हो जाएगा, in the liver. Next question move करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, धमनियां रक्त का वहन करती हैं, भरी होती हैं। Very very easy question but confusing question है ये, अक्सर हम एग्जाम हॉल में मिस्टेक करते हैं। ऑक्सीजन, लिपिड, टॉक्सिन या carbon dioxide. तो धमनी और सीरा, आर्टरी और वेन, दो चीजें होती है, किसमें शुद्ध बहता है, किसमें अशुद्ध बहता है। आज के बाद आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे, ये पहले भी मैं सेशन में ऑलरेडी बता चुका हूं। तो देखिए आप क्या लिखना, चुपचाप धमनी लिख दीजिए और नीचे क्या लिख दीजिए, सीरा लिख दीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप शुद्ध, पहले हिंदी में सुन लेते हैं, शुद्ध का सु लिखिए, शुद्ध का सु लिखिए। अब इसको जोड़ने का प्रयास किए इन इनके साथ, तो सुध आपको मिल गया, मतलब क्या है, धमनी में हमेशा शुद्ध रक्त बहती है।
और यहाँ पे सू सी बन रहा है, तो ये ऑलरेडी गलत हो गया। तो किसमें शुद्ध रक्त बहती है कहा जाएगा? तो धमनी में कहा जाता है। इंग्लिश में कैसे कहेंगे, है ना, आर्टरी, आर्टरी कहते हैं। तो आर्टरी में आर जो है कीवर्ड ले लो, तो प्योर के लिए, शुद्ध के लिए क्या वर्ड होता है? प्योर। तो यहाँ पे प्योर का आर कीवर्ड इसके आर कीवर्ड के साथ मैच कर लो, जबकि यहाँ वेन को, सीरा को वी आई एन वेन कहते हैं, तो यहाँ पे आर तो है ही नहीं, प्योर का आर तो है ही नहीं बिल्कुल, ठीक है। तो आर्टरी में हमेशा यानी धमनी में हमेशा प्योर ब्लड बहेगा, शुद्ध रक्त बहेगा। अब शुद्ध का मतलब क्या है? शुद्ध का मतलब है ऑक्सीजनेटेड, मतलब ऑक्सीजन बहेगा। ये बात क्लियर हो गया। दोनों का एक्सेप्शन है, दोनों का अपवाद भी है। वो अपवाद भी आपको एग्जाम में पूछा जाता है, क्या है? तो हमको पता है कि धमनी यानी कि आर्टरी में शुद्ध रक्त बहती है, तो उसका अपवाद यानी उसका अपोजिट क्या हो जाएगा कि अगर मैं वर्ड यूज कर दूं पल्मोनरी या फुफ्फुसीय, तो पल्मोनरी धमनी अगर कह दूंगा तो वो क्या बहेगा? डीऑक्सीजनेटेड बहेगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बहेगा। ये बात क्लियर हो गया। और हमको पता है कि सीरा यानी वेन में हमेशा क्या है, अशुद्ध रक्त बहती है, डीऑक्सीजनेटेड बहती है। तो उसमें मैं मान लो पल्मोनरी वर्ड यूज कर दूं, पल्मोनरी या फुफ्फुसीय वर्ड यूज कर दूं और पल्मोनरी सीरा कह दूं, तो हम वहां पे क्या कहेंगे? ऑक्सीजनेटेड कहेंगे, यानी कि यहाँ पे शुद्ध बहेगी, है ना। ये बात क्लियर हो गया। मैं रिपीट कर देता हूं, धमनी हमेशा शुद्ध रक्त, शुद्ध से याद रख लेना कीवर्ड को, कभी कंफ्यूज नहीं होंगे, या प्योर वर्ड से आप रिलेट कर लेना। अब धमनी में शुद्ध रक्त बहती है, आर्टरी में प्योर ब्लड बहती है, तो उसका एक्सेप्शन या अपवाद क्या हो जाएगा? आपका पल्मोनरी धमनी जो डीऑक्सीजनेटेड अशुद्ध रक्त बहती है। उसी प्रकार सीरा में यानी वेन में हमेशा अशुद्ध रक्त बहती है, इम्प्योर ब्लड, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बहती है, तो उसका एक्सेप्शन या अपवाद क्या हो जाएगा? यदि पल्मोनरी सीरा होगा या पल्मोनरी वेन होगा तो वहां पे क्या है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड बहेगा। ये बातें आप सभी को क्लियर हो गई। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे शरीर का तापक्रम नियंत्रित करता है, कौन करता है? यहाँ पे दिया हुआ है थैलेमस, हाइपोथैलेमस, सेरेबेलम और मेडुला। तो याद रखना शरीर का तापक्रम या टेम्परेचर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है हाइपोथैलेमस, ठीक है। हाइपोथैलेमस इसका सही उत्तर है, B is the right answer. Clear हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, दैट इज डिस्क्लेशिया, डिसलेक्सिया बीमारी जो होती है निम्नलिखित में से किस अंग से संबंधित है? Which dyslexia this is related to which of the following organs. ठीक है, ये बहुत साधारण सा प्रश्न है। अक्सर देखिए ब्रेन से रिलेटेड कुछ डिसीज आपके पीएससी व्यापम जैसे एग्जाम में बार-बार पूछे गए हैं। इसीलिए चाहे आपके ब्रेन से हो, हार्ट से रिलेटेड हो, लंग्स से रिलेटेड हो, कुछ-कुछ डिसीज आपके लिए हमेशा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो यहाँ पे दिया हुआ है देखिए, options are brain, eye, ear and nose. तो डिस्लेक्सिया जो है, डिसलेक्सिया जो डिसीज होता है वो बेसिकली क्या है, ब्रेन से रिलेटेड होता है। ये क्या होता है, बचपन में शुरुआत में कोई छोटा बच्चा जब ग्रोथ ले रहा होता है, कर रहा होता है, तो तब पता नहीं चलता, लेकिन जैसे वो स्कूल्स वगैरह में आ जाता है, थोड़ा चीज़ों को सीखने लगता है, तो वहाँ पे ये डिसलेक्सिया वाली बीमारी आती है। जैसे कि मैं कह दूँ, है ना, वन प्लस वन, है ना, वन प्लस वन कह देता यहाँ पे, तो हम साधारणतः दो लिखते हैं इस प्रकार। तो ये कैसे लिख देता, लाइक इस प्रकार का दो ऐसा लिख देता, ठीक है। जैसे कि हम लिखते हैं ना कि ये दो को इस प्रकार लिख सकते हो आप, तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा, इस प्रकार हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप देख रहे हैं इस प्रकार की प्रॉब्लम्स आती है डिसलेक्सिया वाली बीमारी में। बस एक बात याद रखिएगा। चलिए, मानव शरीर का कौन सा भाग अल्जाइमर रोग से प्रभावित होता है? अगेन ये ब्रेन से रिलेटेड है, तो मैंने आंसर बता ही दिया क्या है, ब्रेन से रिलेटेड है अल्जाइमर। तो अल्जाइमर वाले में क्या होता है, जब डिसीज होता है ना तो, आ, ब्रेन सेल डेथ होने लगती है, निष्क्रिय हो जाता है, इसमें आप भूलने लगते हैं, कुछ चीज़ें सीख नहीं पाते, ठीक है, छोटी-छोटी बातें आप भूल जाते हैं और बहुत आसानी से ये, आ, जो है अल्जाइमर डिसीज़ का आप जो है आप पर प्रभाव पड़ जाता है, ठीक है। तो ये जो है ब्रेन से रिलेटेड डिसीज़ है, तो B is the right answer. Next question देखते हैं। ओह, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे घबराइए बिल्कुल मत, इसे सॉल्व करने का मैं तरीका बताऊंगा। देखिए, कूट का प्रयोग करिए। यहाँ पे दो सूची दी हुई है, है ना, लिस्ट वन एंड टू, और आपको मैच करना इधर दिया हुआ है ग्रंथियां, यानी कि जहाँ पे कौन से ऐसे ग्लैंड्स हैं जहाँ से हार्मोन सीक्रेट होते हैं। तो ये हार्मोन्स इस प्रकार दिया हुआ है, जनन ग्रंथि, यानी कि देख रहे हैं कि, आ, जो है गोनेड ग्लैंड्स है, है ना, गोनेड ग्लैंड्स है। उसके बाद देख रहे हैं कि आपके, आ, पीयूष ग्रंथि पिट्यूटरी ग्लैंड है, फिर पैंक्रियास है, फिर एड्रीनल ग्लैंड है, और इधर दिया हुआ है ये हार्मोन्स का नाम। तो जब इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं ना, तो सबसे पहले आप सरल ऑप्शन ढूंढना कि सबसे सरल कुछ दिख रहा है क्या इसमें। तो हमको सबसे सरल पता, अरे इंसुलिन हार्मोन बहुत कॉमन है, हम पढ़ते हैं, तो इंसुलिन तो कहाँ से निकलता है, अग्नाशय से निकलता है। तो देखिए क्या सी का वन किसी में मैच कर रहा है क्या, सी का वन मैच कर रहा है, तो एक और दो तो ऐसे ही गलत हो गए। अब बच गए दो चीज़ें। चलिए आगे बात करते हैं। आगे जैसे ही बात करते हैं तो हमको पता है जनन ग्रंथियां यानी कि गोनेड्स, ठीक है। तो जनन ग्रंथियां जो होती हैं वहां पे देखते हैं कि क्या निकलता है, तो उससे आपको पता है क्या है, प्रोजेस्टेरॉन नाम का एक इस प्रकार का रिप्रोडक्टिव हार्मोन्स है यहाँ पे, है ना, प्रोजेस्टेरॉन। तो ए टू दिख रहा है क्या, क्या देखिए ए टू दिख रहा है, तो ये आपका मैच हो गया, है ना, एक तो मैच हो ही रहा था, कौन सा, सी का वन, तो सी का वन मैच हो गया, ए का टू मैच हो गया, है ना। तो ऑप्शन क्या होना चाहिए, यही होना चाहिए। चलो आगे चेक कर लेते हैं। आगे चेक करते हैं यहाँ पे, है ना, पी पिट्यूटरी ग्लैंड। तो पिट्यूटरी ग्लैंड से क्या निकलती है यहाँ पे, हम देखते हैं ये निकलती है जी एच, है ना, ग्रोथ हार्मोन। ये जो है जी एच है ना। अभी मैं पिट्यूटरी ग्लैंड के सभी हार्मोन तुरंत आपको लर्न करा दूंगा, थोड़ा पेशेंस रखिए। तो आप देख रहे हैं कि पिट्यूटरी ग्लैंड से क्या है, ग्रोथ हार्मोन्स बी थ्री, तो बी थ्री यहाँ पे अगेन दिख रहा है, फिर से मैच हो गया। और एड्रीनल ग्लैंड से कार्टिसोल निकलता है, जो एक प्रकार का ग्लूकोकॉर्टिकॉइड है, यानी कि वो स्टेरॉयड हार्मोन है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया, तो C is the right answer. अब यहाँ पे मुझे दो बातें आपको बतानी बहुत जरूरी लग रहा है, वो है पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलेटेड हार्मोन्स और उससे रिलेटेड दूसरे कुछ इफेक्ट। तो जब यहाँ पे पीयूष ग्रंथि या पिट्यूटरी ग्लैंड को याद रखना होगा, पीयूष ग्लैंड को क्या या पिट्यूटरी ग्लैंड कहते हैं, पीयूष ग्रंथि को। और इसकी खास बात यह है कि ये बहुत छोटा होता है, ओनली 0.6 ग्राम होता है, है ना। इसे एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है, उसे कहते हैं मास्टर ग्लैंड। तो मास्टर ग्रंथि कहते हैं, जैसे मास्टर जो है एक डंडा चलाता है, रेगुलेट करता है बहुत सारी चीज़ों को, तो ये भले सीक्रेशन ज़्यादा ना करे लेकिन ये रेगुलेट बहुत सारे हार्मोन्स को करता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं कि इससे बहुत सारी चीज़ें कंट्रोल होती है, इसलिए मास्टर ग्लैंड कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखते हैं कि सेला टर्सिका एक जगह होती है, वहाँ पे ये क्या होती है, सिचुएटेड होती है, स्थित होती है मास्टर ग्लैंड यानी पीयूष ग्लैंड। तो छत्तीसगढ़ी में एक बहुत फेमस कहावत है कि का साग खाए, ठीक है, यानी कि साग मतलब सब्जी, बस वही ट्रिक को यहाँ पे अप्लाई कर देना है, ठीक है। तो आप सिंपल सा सब्जी मांग रहे हो तो साग ला तो नोनी, ठीक, या तो साग ला ऐसा हम कह सकते हैं। तो साग ला से कैसे याद रखेंगे, सिंपल सी बात है। तो एस यहाँ पे याद रखना है, एस का मतलब है S T H, somatotropic hormone, है ना, सोमैटोट्रॉपिक हार्मोन। ए का मतलब यहाँ पे क्या है, A C T H, adrenocorticotropic hormone, ठीक। वैसे जी का मतलब है यहाँ पे, है ना, G T H, gonadotropic hormone. Clear हो गया, गोनेडोट्रोपिक हार्मोन। एल का मतलब है यहाँ पे क्या है, ये होता है आपका L T H, lactogenic hormone, ठीक है, लैक्टोजेनिक हार्मोन। और ए का मतलब यहां फिर से आ गया, इसका मतलब है यहां पे A D H, anti diuretic hormone, ठीक। और उसके बाद आता है टी, टी का मतलब है T S H, thyro stimulating, thyroid stimulating hormone, ठीक। तो इतने प्रकार की चीजें आ गई, तो आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। यहाँ पे इन्हीं बातों को देखिए दोबारा। साग ला से हमारे पास आया S T H somatotropic hormone, इसी को हम और क्या क्या कह देते हैं, ग्रोथ हार्मोन। ये दिख रहा है आपका, है ना, वृद्धि हार्मोन, है ना, ये वृद्धि हार्मोन यही वाला हमारे पास आ गया, मैच कर गया ये वाला देखो, ठीक। तो इसी एस टी एच को और क्या कहा दिया जाता है, ग्रोथ हार्मोन या गोनाडो सॉरी लाइक वृद्धि हार्मोन्स कह दिया जाता है। फिर एड्रीनोकॉर्टिकोट्रॉपिक हार्मोन्स है। उसके बाद देखते हैं G T H gonadotropic hormone. तो गोनेड का मतलब जनन, ठीक है। तो यहाँ पे दो प्रकार के जनन से संबंधित हार्मोन को रेगुलेट करता है। एक का नाम है F S H, follicular follicle stimulating hormone, ठीक है। और यहाँ पे आता है दूसरा, that is G T H आया है तो एक और नाम आता है, that is again a very famous, that is L H, luteinizing hormone, ठीक है। उसके बाद आता है लैक्टोजेनिक हार्मोन, जैसे लैक्टोजेंस जो होती है, है ना, गर्भवती माताओं की मिल्क में होता है लैक्टोजेंस, ठीक है। तो लैक्टोजेनिक दुग्ध जो ग्रंथियां होती हैं उसको रेगुलेट करता है कौन, यहाँ पे एल टी एच। और A D H, A D H मतलब एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन। जैसे आप चाय कॉफी पीते हैं, है ना, तो जो होता क्या है, यूरिन फॉर्मेशन की दर जो है बढ़ जाती है। तो इसलिए आप देखते हैं कि वहाँ एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन है, मतलब डाईयूरेटिक मतलब ज़्यादा यूरिन फॉर्मेशन, तो एंटी डाईयूरेटिक यानी शरीर में जल का यानी कि वाटर का क्या करते हैं वहां पे नियंत्रण एवं समन्वय, या फिर कह सकते हैं वहां पे उसका मैनेजमेंट करता है, तो एंटी डाईयूरेटिक हार्मोन। तो शरीर में जल के मात्रा को नियंत्रण कौन करता है, एडीएच करता है। और thyro stimulating hormone TSH कहते हैं, तो ये टीएसएच क्या है, थायरो स्टिमुलेटिंग मानो थायरो वर्ड आ रहा है तो थायराइड ग्लैंड से थायरोक्सिन हार्मोन निकलेगा, है ना, टी थ्री टी फोर नाम का दो हार्मोन निकलता है। तो इसमें हम देख रहे हैं कहाँ से निकलता है, वो थायराइड ग्लैंड से निकलेगा, लेकिन यहाँ स्टिमुलेट करने के लिए रेगुलेट कौन कर रहा है, डंडा कौन चला रहा है, ये टी एस एच थायराइड से स्टिमुलेट होने वाले हार्मोन्स को क्या करता है, रेगुलेट करता है। इतने सारे हार्मोन्स का रेगुलेशन ये अकेला करता है, इस कारण तो इसको मास्टर ग्लैंड कहते हैं। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। आई होप ये बातें क्लियर हो गई होंगी। अब मेरे ख्याल से कभी भी आप पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलेटेड वाले क्वेश्चंस कभी मिस्टेक मत करना, चाहे प्री हो मेंस हो किसी में भी हो, सब जगह सिलेबस में है, है ना, ये बातें आपको ध्यान रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा फिर से आ गया कुछ ऑप्शन, देखते हैं, आप उसी के बेस पे सॉल्व करने का प्रयास करिए, ये भी बहुत आसान है, है ना। आपको अक्सर ये ये क्वेश्चन लेने का मेरा उद्देश्य यही है कि हम जैसे हार्मोन्स के टॉपिक देखते हैं तो दिमाग फिर कंफ्यूज हो जाता है, है ना, क्या होगा, समथिंग लाइक दैट. तो अब बात करते हैं वही सबसे आसान, जब इस टाइप से दिखे तो सबसे इजी वाला ऑप्शन खोजने का प्रयास करना, क्योंकि ये कूट है यानी कि आपको मैच करना है। तो यहाँ पे देखिए क्या मैच करना है, इधर अगेन दिया हुआ लिस्ट वन और इधर दिया है लिस्ट टू, ठीक है, इंग्लिश में इधर दिया हुआ है। तो जिसमें हम देखते हैं क्या दिया हुआ है कि progesterone, testosterone, thyroxine, insulin. Insulin हमको सभी को पता है इंसुलिन डी का जो होगा आपका अग्नाशय। कहाँ से होता है? अग्नाशय में अल्फा बीटा गामा तीन सेल होती है, तो बीटा से निकलता है इंसुलिन। अल्फा से क्या निकलता है भाई? अल्फा से निकलता है ग्लूकेगॉन और गामा से निकलता है सोमैटोस्टेटिन। फिलहाल इंसुलिन किससे निकल रहा है? आपका अग्नाशय पैंक्रियास से निकल रहा है। थायरॉक्सिन बहुत आसान है कि वो तो थायराइड ग्लैंड से निकलेगा, तो ये हो गया आपका। तो देखिए आपका सी वन और डी टू है क्या, देखिए सी वन सी वन तो मिल गया, ये दोनों गलत हो गया, सी वन फिर डी टू, ये दोनों भी मैच कर रहा है। अगेन थोड़ा डिफिकल्ट है, देखिए सी वन और डी टू दोनों मैच कर रहा है। अब देखिए इधर वाले में, अब यहाँ पे दिया हुआ है टेस्टोस्टेरॉन, बहुत आसान है टेस्टोस्टेरॉन है ना, वो तो मेल आपका हार्मोन्स है, है ना, टेस्टिस से निकलता है, वृषण से निकलता है, ठीक है। तो टेस्टोस्टेरॉन तो बी फोर दिख गया क्या, तो बी फोर दिख गया क्या, ये वाला आपका दिख गया, ठीक है। तो आंसर क्या होगा, ये होगा, है ना। ए थ्री को भी देख लीजिए, प्रोजेस्टेरॉन, ये तो क्या है आपकी फीमेल हार्मोन है, तो यहाँ पे देखिएगा इस प्रकार मैच हो गया, तो A is the right answer. कहीं पे दिक्कत हुई कि आपको नहीं होना चाहिए, आई थिंक एक बार जब उस हार्मोन वाले टॉपिक को पढ़ोगे तो चीज़ें आसानी से आप बना सकोगे, है ना। ऑलरेडी हम, हमने प्रयास किया भी हुआ है कि जब आप एस आई मेंस के जब लेक्चर्स को और डिटेल में पढ़ेंगे, जिसमें टॉपिक कवर होगा, टॉपिक के बाद उसके लास्ट में क्वेश्चंस भी कवर होंगे, ठीक है, ताकि उस टॉपिक से आपका कमांड बेहतर हो जाए और आप आसानी से एग्जाम में सॉल्व कर पाएँ। ऐसा सभी सब्जेक्ट के साथ है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। मनुष्य के शरीर की वह ग्रंथि जो एंजाइम और हार्मोन दोनों स्रावित करता है। तो मैंने कहा था हार्मोन्स जो सीक्रेट करता है उसे क्या कहा जाता है, उसे अंतःस्रावी या एंडोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। और जो एंजाइम स्रावित करता है उसे हम बहिस्रावी कह देते हैं, एक्सोक्राइन कह देते हैं या सामान्य ग्रंथि कह देते हैं। तो यहाँ पे आपको पता है पिट्यूटरी ग्लैंड क्या है, एक एंडोक्राइन ग्लैंड है। वैसे हम क्या देखते हैं, अग्नाशय, अग्नाशय यानी pancreas, this is the answer. अग्नाशय से अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया अल्फा, बीटा और गामा से तीन प्रकार के हार्मोन निकलते हैं, निकलते हैं। और दूसरा मैंने कहा था कि अग्नाशय रस को, पैंक्रियाटिक जूस को पूर्ण पाचक रस भी कहते हैं, कंप्लीट डाइजेस्टिव जूस भी कहते हैं, क्योंकि वहाँ एंजाइम सीक्रेट होता है। क्या क्या एंजाइम सीक्रेट होता है, मैंने कहा था ए सी टी एल, है ना, एमाइलेस, ठीक है, उसके बाद काइमोट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन, है ना, और उसके बाद लाइपेज। ये चार प्रकार के क्या है, एंजाइम भी निकलते हैं। तो वहाँ पे इसलिए वो क्या है, मिश्रित ग्रंथि कहलाता है। पैंक्रियास से निकलने वाला जो एंजाइम है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट, तीनों के डाइजेशन वहाँ पे हो जाते हैं, इसलिए इसे क्या कहते हैं, आपके कहते हैं दैट इज आ अग्नाशय रस को कहा जाता है, पूर्ण पाचक रस भी कह दिया जाता है, और उसे एक मिश्रित ग्रंथि भी कहते हैं, क्योंकि वो तीन टाइप के हार्मोन्स को निकालता है, सीक्रेट करता है। क्लियर हो गया। चलिए, मानव शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि इनमें से कौन है?
तो आपको ये क्वेश्चन बहुत आसान जरूर दिख रहा है और है भी कि जब हमारे पास ग्रंथि वर्ड आता है, ग्लैंड वर्ड आता है, तो जब इंडोक्राइन वर्ड यूज किया जाए तो सबसे लार्जेस्ट इंडोक्राइन ग्लैंड क्या है? थायराइड है। लेकिन अगर सामान्य कोई ग्रंथि दिखा जाए, यानी कि वहां इंडोक्राइन एक्सोक्राइन कुछ भी नहीं लिखा है, तो सबसे बड़ी ग्रंथि लार्जेस्ट ग्लैंड क्या है? आपका है लीवर, यानी कि यकृत। ठीक है, यकृत सबसे बड़ा क्या है आपका ग्रंथि है। उस केस में जब सामान्य ग्रंथि या ग्लैंड लिखा है, जब इंडोक्राइन होगा तो थायराइड होगा। क्लियर हो गया। और सबसे छोटी आपको दिख ही रहा है यहाँ पे पिट्यूटरी 0.6 ग्राम। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शरीर में सबसे लंबी अस्थि है। अच्छा, ये यहाँ पे बोन को पूछ दिया है, ये आपके कंकाल तंत्र यानी स्केलेटल सिस्टम से रिलेटेड है। ठीक है, तो देखिए देखते क्या है, ऑप्शंस दिया हुआ है अल्ना, ह्यूमरस, फीमर और टिबिया। ठीक है, तो यहाँ पे आप याद रखना कि सबसे बड़ी अस्थि कहा जाएगा तो जांग की हड्डी है, उसे हम कहते हैं फीमर। तो C is the right answer. अब इसमें सुन लीजिए क्या है, ये जो चार वर्ड दिए हुए हैं ना, इसको थोड़ा सा आप सुन लीजिए। जैसे क्या होता है कि आपका ये हाथ का ये बाह वाला, इसे कहा जाता है ह्यूमरस। ठीक है, उसके बाद ये वाला जो पार्ट होता है उसमें दो हड्डी होते हैं, उसमें एक होता है रेडियस, दूसरा होता है अल्ना, है ना। एक को कहेंगे तो रेडियो अल्ना कहेंगे और रेडियस जो है बहुवचन है। तो ये क्या हुआ, ह्यूमरस, फिर ये हो गया आपका रेडियस अल्ना या रेडियो अल्ना कह सकते हैं। उसके बाद ये आपका जो पार्ट आ रहा है, ये जो आपका पाम के पीछे वाला, हथेली के पीछे वाला, तो ये जो लंबी लंबी थोड़ी अस्थियां दिख रही हैं, इसे कहा जाता है कार्पल्स। और ये आपकी उंगली के छोटे छोटे आप इसे बैंड कर पा रहे हैं, इसे कहा जाता है मेटाकार्पल्स। तो मैं रिपीट करूंगा, ह्यूमरस, रेडियस अल्ना, उसके बाद कहा जाता है कार्पल्स, और फिर ये होता है मेटाकार्पल्स। क्लियर हो गया। ये अस्थियों के नाम आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, है ना, याद रखना, सिर्फ नाम पूछिएगा, पूछा जाता है कहाँ पे कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है। ठीक है, तो सबसे बड़ा फीमर हो गया। अब फीमर से रिलेटेड देखिए, तो जैसे यहाँ पे ह्यूमरस, रेडियस अल्ना, कार्पल्स और मेटाकार्पल्स आया ना, सेम वहां पे है। सबसे बड़ा वहां पे देख रहे हैं वो जांग की हड्डी है, उसे कहते हैं फीमर। फीमर के बाद नीचे दिख रहे हैं वो होता है टीबिया फिबुला। ठीक है, टीबिया फिबुला जो, जो है घुटने के नीचे वाली पार्ट। ठीक है, और जो है वहां पे जो आपकी कटोरी टाइप का जो आपके घुटने में है उसे कहते हैं पटेला। क्लियर हो गया, तो पटेला से याद रख लेना, नीचे टिबिया फिबुला। उसके बाद जैसे यहाँ पे हमने कार्पल्स कहा था ना, तो पैर के ऐसे लंबे लंबे वाले जो आपके जो वहां पे बोन या हड्डी दिख रहे हैं उसे कहा जाता है टॉर्सल।
और यहाँ पे उंगलियों में हमने कहा था उसे मेटाकार्पल, तो वहां पे मेटाटॉर्सल। तो मैं रिपीट करूंगा, फीमर, फिर नीचे देखते हैं कि टिबिया फिबुला, और ऊपर जो बीच का जो कटोरी है जिसे हम कहते हैं पटेला, और फिर पैर के नीचे जो है आपका जो है उसे टॉर्सल, और पैर की उंगलियों में होता है वो मेटाटॉर्सल। ठीक है, इतने प्रकार की आपकी हड्डी हैं। हो सकता है आपको डिफिकल्ट लगा होगा, लेकिन ये बात आपको याद रखना है जब आप कंपटीशन में हैं तो इन सब बातों को बेसिक बेसिक नाम ही तो पूछा है यहाँ पे। तो अब मेरे ख्याल से सभी चीज़ अब क्लियर हो गया, कोई नया नाम नहीं दिख रहा है। आप ह्यूमरस हमने कह दिया, ये बाह वाली जो है हड्डी है ना, फीमर जांग वाली हड्डी, रेडियस अल्ना जो है आपका देख रहे हैं कहाँ पे आपका ये जो, अ, लाइक ये कोहनी के पास, कोहनी के नीचे और हाँ पाम के अंदर, पाम के जो है दोनों को ज्वाइंट करने वाली ये वाला जो पार्ट है। उसके बाद देख रहे हैं कि टीबिया, टीबिया फिबुला जो है आपके घुटने के नीचे वाला। ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये बात ध्यान रखना। तो सबसे बड़ी है तो सबसे छोटी कहाँ है भाई? स्टेपिस नाम का होता है। स्टेपिस जो होता है ये कहाँ पे होता है? ये आपके कान में पाई जाती है। ठीक है, सबसे छोटी हड्डी का नाम है स्टेपिस और सबसे बड़ी हड्डी का नाम है ह्यूमरस, सॉरी फीमर। सबसे बड़ी हड्डी फीमर, सबसे छोटी स्टेपिस। चलिए, लाल रक्त कणिका आरबीसी का निर्माण हमारे शरीर किस भाग में होता है? आई थिंक ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है ना, बोन मैरो में होता है। हाँ, दूसरे तरीके से पूछा गया था, बोन मैरो अस्थि मज्जा में होता है। बोन, बोन के अंदर क्या होती है? हड्डी होती है। अब बोन के अंदर क्या होती है? मैरी, मै, मैरो होता है, मज्जा होता है, है ना। तो ये होता है बोन मैरो, यहीं पे क्या होता है? आरबीसी का निर्माण होता है। एक बात और पूछा जाता है, अगर हड्डी बोन टू बोन को क्या कहते हैं? बोन टू बोन को क्या कहते हैं? यानी कि हड्डी को हड्डी से जोड़ने वाली संधि को वहां पे क्या कहें, क्या जोड़ता है? उसे कहा जाता है टेंडन। ठीक है, और बोन को अगर कार्टिलेज के साथ जोड़ा जाए तो उसे कहा जाता है लिगामेंट। ठीक है, टेंडन और लिगामेंट पूछा जाता है। दो अस्थियों को जो जुड़ता है उसे टेंडन कहते हैं। अब बोन और कार्टिलेज, अस्थि और उपास्थि को जोड़ने वाला क्या है? लिगामेंट कहलाता है। ठीक, क्लियर हो गया ये बात है, सभी क्लियर हो गई। चलिए आगे मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियां होती हैं? तो आप सीधा रट्टा मान लो, हालांकि इसको डिकोड भी किया जा सकता है। उनतीस टोटल जो होती है अस्थियों की संख्या होती है, हड्डियों की संख्या होती है। शरीर में दो सौ छह होता है, लेकिन सिर्फ खोपड़ी में कहा जाएगा, स्कल में कहा जाएगा, जिसमें आपके कान के भी शामिल हो जाएंगे, है ना, तो वो हो जाएगा आपका क्या है, टोटल उनतीस हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। ठीक, और नवजात शिशु या न्यू बॉर्न बेबी का कितना होता है? थ्री हंड्रेड होता है, पिछली क्लास में देखा था। प्रजनन की वह विधि जिसमें बिना निषेचन के अंडा वृद्धि करके वयस्क बन जाता है कहलाती है, है ना। इसमें कह रहे हैं कि विदाउट फर्टिलाइज, विदाउट जो है आपका फर्टिलाइजेशन आपका रिप्रोडक्शन हो जाता है, उसे कहा जाता है पार्थिनोजेनेसिस। ठीक है, पार्थिनोजेनेसिस ये वर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। बिना निषेचन के वहां पे हम कहते हैं रिप्रोडक्शन हो जाता है, वो कहलाता है पार्थिनोजेनेसिस। क्लियर हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अस्थि एवं दांत के निर्माण में सब किसमें से किसकी आवश्यकता पड़ती है? तो यहाँ पे याद रखना, अस्थि यानी बोन पूछा है तो बोन में आपको पता है कि दूध पीने से कैल्शियम मिलता है, कैल्शियम आपकी हड्डी के न-, जो है मजबूती के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, है ना। तो यहाँ पे कैल्शियम की कमी वगैरह जन-, जनरली क्या होता है, बोन कभी पोरस हो जाए तो कैल्शियम की कमी हो जाती है। तो सिंपल सा यहाँ पे लॉजिक लगाना है कि अस्थि के मजबूती के लिए कैल्शियम जरूरी है, ठीक है। और एक वर्ड होता, एक और एलिमेंट होता है फास्फोरस, तो D is the right answer, ठीक है। तो वैसे दांत के निर्माण में भी वहाँ पे क्या होती है आपका कैल्शियम और फास्फोरस दोनों ही क्या होती है, इंपॉर्टेंट होती है, फ्लोरीन भी होती है दांत के लिए। लेकिन आप यहाँ पे याद रखना कैल्शियम फास्फोरस का आंसर है D is the right answer. एक बात और याद रखिएगा, शरीर का सबसे हार्डेस्ट मटेरियल, सबसे कठोरतम भाग क्या है? दांत का इनेमल। इनेमल जो होता है आपके दांत का जो आपका वाइट पार्ट जो दिख रहा है वो होता है आपका इनेमल। ये शरीर का सबसे हार्डेस्ट, सबसे कठोरतम भाग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशियां कहाँ पाई जाती हैं? जबड़े में पाई जाती हैं, याद रखना। सबसे ज्यादा मजबूत जो है मांसपेशियां कहाँ पाई जाती हैं? स्ट्रॉन्ग मसल्स वो होती है जबड़े में पाई जाती हैं, जॉ में पाई जाती है। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन मूव करते हैं। श्वसन का नियंत्रण इनमें से मस्तिष्क का कौन सा भाग के द्वारा किया जाता है? मेडुला, अनुमस्तिष्क, मेडुला ऑब्लांगेटा या घ्राणपाली। तो इसका सही उत्तर है याद रखना मेडुला ऑब्लांगेटा। ये मेडुला ऑब्लांगेटा और क्या-क्या काम करता है? देखिए सबसे पहले श्वसन का तो ये कर रहा है, दूसरा क्या है? हृदय की गति, हार्ट बीट, ठीक है। वैसे ही देखते हैं ब्लड वेसल्स का, उसमें भी देखते हैं कि ब्लड का फ्लो होता है तो कहीं पे संकुचन शिथिलन वगैरह हो जाता है, या फिर उल्टी वगैरह जो होती है, वॉमिटिंग वगैरह, वमन जिसे हम कहते हैं, तो वो होता है आपके मेडुला ऑब्लांगेटा से। तो श्वसन हो गया, हार्ट बीट हो गया, पाचन से संबंधित, ब्लड सर्कुलेशन से रिलेटेड, आपकी वमन वॉमिटिंग से रिलेटेड, वो सब चीज़ें मेडुला ऑब्लांगेटा से क्या होती है, रेगुलेट होती हैं, ठीक है। अब ये बात ध्यान रखना है। बाकी घ्राण पाली यानी ऑल्फैक्टरी लोब का मतलब ये है, ऑल्फैक्टरी मतलब है ना सूंघने से रिलेटेड है। जैसे डॉग का ऑल्फैक्टरी लोब बहुत डेवलप होता है, इसलिए सूंघ के सब चीज़ें जान जाता है। तो ये ऑल्फैक्टरी लोब इसका अगर होता, गंध वाला होता तो ये हो जाता, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ईईजी में किस अंग की कार्यप्रणाली प्रकट होती है या स्पष्ट होती है? हार्ट, ब्रेन, ईयर या लीवर। तो ईईजी का मतलब है इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ, ठीक है, इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ जिसमें हम कहते हैं आपके ब्रेन के फंक्शन को जो है मेजरमेंट किया जाता है। ईईजी निकालने पर आपका ब्रेन का फंक्शन आपको पता चल जाता है, क्योंकि ब्रेन में अलग-अलग स्टिमुली या संवेदनाएं जो है यहाँ जाती हैं। और उसके बाद वहाँ पे देखते हैं आसानी से ब्रेन के फंक्शन को हम रीड कर सकते हैं, समझ सकते हैं। अगर हार्ट होता तो वहाँ पे ईसीजी वर्ड यूज़ किया जाता है, ईसीजी इलेक्ट्रो, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, ठीक है, या इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ठीक है। तो यहाँ से ईसीजी, ईसीजी का संबंध क्या है, आपके हार्ट से है, लेकिन ईईजी का संबंध किसके साथ है, ये है आपका that is a brain, EEG brain से। क्लियर हो गया। अब वैसे देखते हैं आपके ईयर से रिलेटेड भी कुछ इस प्रकार ग्राफ आता है, ठीक है, ऑडिबल, जिसकी ऑडिबिलिटी जो है या ऑडिबल कैपेसिटी कम हो जाती है तो उसमें हम यहाँ पे यूज़ करते हैं। अब ये जो होता है, ये जो क्वेश्चंस आपने आज आपने पढ़ा या जो डिस्कस किया, ये एग्जाम में आई होप आपको बहुत हेल्प करेंगे। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। लास्ट और अंतिम सेशन में हम कल फिर मिलेंगे, जिसमें कि कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्न शामिल किए जाएंगे, है ना। तो कल के सेशन में फिर से मिलते हैं। तो आज के लिए विदा दीजिए। Thank you so much, have a nice day.